है, चलो तो सर्चिंग के अंदर कैसे क्या चीजें होती है। अब लीनियर सर्च क्या होता है ये आपको समझ में आ गया। सर्चिंग के अंदर जब भी हम लोग बात करेंगे सर्चिंग के, तो सर्चिंग के प्रोग्राम में 90% केसेस जब हम लोग सर्चिंग के प्रोग्राम की बात करते हैं तो वहां पे कुछ ऐसे ही हो रहा होता है। सर्चिंग के प्रोग्राम में पहली चीज तो आता है क्वेश्चन कैसे बनते हैं, आपका पहला टाइप बनता है प्रेजेंट और नॉट, दूसरा बनता है नंबर ऑफ टाइम्स प्रेजेंट, ठीक है, तीसरा बनता है फर्स्ट अकरेंस, फर्स्ट टाइम कहां पे अकर हुआ था। अगली चीज जो बनती है लास्ट अकरेंस बनती है, लास्ट टाइम कहां पे अकर हुआ था। और उसके बाद फिर क्या बनता है ऑल अकरेंस, कहां कहां अकर हुआ था, कहां कहां आपको मिला था, ये आपको बताने के लिए आता है। और आपका क्या आ जाता है फर्स्ट लास्ट ये हो गया। और एक चीज आता जाता है करस्पॉन्डिंग, करस्पॉन्डिंग एरे एलिमेंट्स का इन टू और मोर एरे। क्या होता है, अब ये वाला थोड़ा सा आप लोग को कंफ्यूजिंग लगेगा, बहुत सारे लोग पूछेंगे सर ये क्या होता है। यहां पे एक चीज समझिएगा, करस्पॉन्डिंग वाली बात। सभी लोग देखिए, आ, इसके पहले के जो लेक्चर्स हैं आपके वो थोड़े से क्या होते थे, प्रैक्टिकल बेस्ड होते थे, बट अभी के जो आपके लेक्चर्स हैं पूरे कंसेप्चुअल हैं, तो आप लोग को कंसेप्ट समझना बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो सभी लोग ध्यान लगा के आ, समझने की कोशिश करिएगा, सभी लोगों का अटेंशन ग्रैब नहीं होना चाहिए। जो लोग रिकॉर्डिंग भी देखेंगे ना बाद में, उनसे भी रिक्वेस्ट है कि प्लीज आप एक बार समझिएगा, दो बार, मतलब समझने की, मैं जो शब्दों को यूज कर रहा हूँ ना उनको बड़े प्यार से समझने की कोशिश करिए, क्योंकि बड़े इंपॉर्टेंट है। आप यूट्यूब पे जो लेक्चर्स देखोगे उसमें क्या रहता है, दस मिनट पंद्रह मिनट आधे घंटे में सब कुछ खत्म करना होता है। यहाँ पे आपकी एक एक क्लासेस पैंतालीस पैंतालीस मिनट की जा रही हैं, पैंतालीस से पचास मिनट की जाती है। तो अब यहाँ पे मैं सब कुछ एकदम डिटेल्ड फॉर्म में सेंटेंस, मतलब एक एक चीज को एकदम डिटेल स्ट्रक्चर वे में बताता हूँ। तो आप लोग एटलीस्ट अगर आपने पेड बैच लिया हुआ है तो मेरी आप लोग से एक सिंपल से रिक्वेस्ट है कि उसको पेड बैच का पूरी तरीके से यूटिलाइजेशन करिए। सभी लोग जो है जिनको जहां दिक्कत होती है आप लोग पूछ सकते हो आराम से, ठीक है। तो अभी समझिएगा इस तरीके से आपको यूट्यूब में क्या होता है ना, यूट्यूब इज ऑल अबाउट कि भाई मैं आपको बता रहा हूँ, I try my level best कि मैं यूट्यूब में आपको सब कुछ दे दूं, बट यूट्यूब में क्या होता है कि I am having limited time, मैं यूट्यूब में दिन की दस वीडियो नहीं डाल सकता और उसमें एक एक डेढ़ डेढ़ घंटे की वीडियो नहीं डाल सकता। ऑल्दो मैंने ट्राई किया है कि जितना बेस्ट हो पाए, बट द थिंग इज कि भाई आपके लिए क्या बेस्ट है मैं वो यहाँ पे ट्राई करता हूँ। तो समझिएगा, सर्चिंग की बात करते हैं तो सर्चिंग में कुछ इतने तरीके के आपके क्वेश्चंस बन सकते हैं। ये वाला एक थोड़ा सा लोगों को दिमाग में काम नहीं कर रहा होगा कि सर ये क्या है। इसमें क्या होता है ना, एक एरे सपोज ये है।
एक हमारे पास एरे ये है, एक और एरे आती है, वो भी सेम साइज की है और सेम सब कुछ है। जैसे अब क्या हुआ, इसके अंदर हो गया आपका नेम और इसके अंदर क्या हो गया मार्क्स, इसके अंदर मार्क्स इन परसेंटेज। अब बोला गया कि आपको क्या करना है, चेक करना है कि कितने बच्चे के, कौन से बच्चे के 90% मार्क्स आए। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, आपको चेक करना है बच्चे कि कौन से बच्चे के 90% मार्क्स आए। अब एरे क्या होता है, सेम एक आपका जो एरे होता है बच्चे, वो two different two different data type को क्या स्टोर कर सकता है, इसके अंदर अलग डेटा टाइप, इसके अंदर अलग डेटा टाइप, दोनों को एक में स्टोर नहीं कर सकता। तो अब क्या होगा, यहाँ पे चेक कराएगा क्या ये 90% के बराबर है, क्या ये 90 के बराबर है, क्या ये 90 के बराबर है, क्या ये 90 के बराबर है। सपोज ये वाला जो है 90 के बराबर निकल आता है, यहाँ पे हमें जाके मिल जाता है कि हाँ भाई मैं ही हूं वो आदमी जिसका 90% है। अब क्या होता है, अगर तुम्हारा 90% है तो तुम्हारे सामने वाले ही एलिमेंट में, तुम्हारे सामने वाली एरे में ही क्या होगा, उस स्टूडेंट का नाम होगा। तो तुरंत ही क्या कर दोगे, यहाँ पे जो भी नेम होगा उसको क्या कर देंगे हम लोग, प्रिंट करा देंगे। तो इससे हमें ये पता चल जाएगा कि किस बच्चे के 90% मार्क्स आए थे। बात समझ रहे हो? दो एरे हैं, यहाँ पे क्या होगा, इस वाली एरे में बच्चे का नाम होगा तो उसका सामने जो है परसेंटेज ऑफ मार्क्स, यहाँ पे उसका नाम होगा, यहाँ पे परसेंटेज मार्क्स, यहाँ पे उसका नाम, यहाँ पे परसेंटेज ऑफ मार्क्स, यहाँ पे उसका नाम, यहाँ पे उसका परसेंटेज, यहाँ पे उसका नाम, यहाँ पे परसेंटेज ऑफ मार्क्स, यहाँ पे उसका नाम, यहाँ पे परसेंटेज ऑफ मार्क्स। तो यहीं पे बात आ जाती है। आपको अच्छी तरीके से समझना है कि सर्चिंग से रिलेटेड केवल ऐसे ही क्वेश्चंस बनते हैं, इन्हीं को ही थोड़ा बहुत घुमा फिरा दिया जाता है, लेकिन सारा यहीं से बनेगा, इसके बाहर कुछ नहीं जाता है। तो लीनियर सर्च आपको बता चुका हूं, बाइनरी सर्च बताऊंगा और फिर सारे क्वेश्चंस की हम लोग प्रैक्टिस करेंगे अच्छी तरीके से, ठीक है। तो सभी लोग अच्छी तरीके से देखिएगा। अब बात करते हैं हम लोग किसकी, बाइनरी सर्च टेक्निक में। सबको लीनियर सर्च टेक्निक, सभी लोगों को, जितने लोग क्लास में बैठे हो सभी लोग को लीनियर सर्च टेक्निक अगर क्लियर है तो फटाफट सीसी लिख दीजिए। सभी लोग क्या लिख देंगे, सीसी लिख देंगे आप जो है लीनियर सर्च टेक्निक के अंदर, ठीक है। लीनियर सर्च टेक्निक के लिए आप लोग सीसी लिख दीजिए, क्रिस्टल क्लियर है आपको, फटाफट सभी लोग। और आपका यहाँ पे ये इतने ही टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, श्योर शॉट है, ठीक है। चलिए आगे मूव करेंगे बाइनरी सर्च टेक्निक के ऊपर। तो लीनियर सर्च क्या काम करता है आपको समझ गया। बाइनरी सर्च की कुछ बेसिक रिक्वायरमेंट्स होती हैं, इसको हम लोग क्या कहते हैं, प्री रिक्विजिट बोलते हैं। मतलब आपकी कुछ रिक्वायरमेंट्स होती हैं बाइनरी सर्च कराने से पहले। वो क्या होती हैं रिक्वायरमेंट्स? सबसे पहली चीज क्या होती है, array should be Sorted. Array हमारी कैसी होनी चाहिए? सॉर्टेड होनी चाहिए। पहली चीज, एरे हमारी क्या होनी चाहिए? सॉर्टेड होनी चाहिए। सॉर्टेड का मतलब क्या हुआ? आपका अरेंज होनी चाहिए आइदर इन असेंडिंग ऑर्डर और डिसेंडिंग ऑर्डर। केवल ये एक सबसे बड़ी क्या है, रिक्वायरमेंट है जब भी कभी हम लोग बात करेंगे किसकी, बाइनरी सर्च टेक्निक। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम लोग फटाफट आगे बढ़ते हैं और देखते हैं किस तरीके से आपका पूरा का पूरा बाइनरी सर्च टेक्निक काम करता है।